रिवीजन एवरिफिंग में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो कैसे आप लोग आप सब बहुत ही अच्छी होगी देखिए इसके पहले हम लोग ने सुंग वन्स को देखा था जिसके अंतिम सासक देवभूत को कियत्या उसके ही सेनापती हाथ Chiraु ने सुंग वन्स को सथाने पे कणवंस की स्थापना की था आज हम देखेंगे कणवंस के सणस्थापक वश्वोदेव थेह इन्होंने अपनी राज़धानी विदिशा को बनाया यानि कि अभी तक जो राज़धानी थी वह पाठली पुत्र हिस पर सिमुक ने कर दी देखें जो कर्व वंस था ये बहुत सी ज्यादा योग या प्रतापिश आसक नहीं थे इसके कोई भी सासक इत्यास बहुत ही छोटा है तो इनके सेनापती जो सिमुक थे उन्होंने सुसर्मा की हत्त्या कर दी जिस कर्व वंस का भी अंद हो गया अब देखत इस वंस की स्थापना सिमुक ने की प्रारम में या वंस महाराश के छेद में था किंतु सक्राजाओं ने इन्हें महाराश छोडने पर विवश कर दिया जो मगधि था ये धीरे-धीरे पश्मी और खिस सक कर दो और अब जो वहां के सासर थे वो अब पहुच चुके थे महाराश्ट के छेते में तो जो ये सात्वाहन थे ये भी महाराश्ट में ही पहुच गये थे और उस समय तक सकराजा आ गये थे जो कि मधेशिया के रहते थे तो उनका सात्वाहनों के साथ हमेशा विवाद चलता रहता था हमेशा युद होता रहता था जिसकार इन्होंने महा चोर दिया और साथ crime वहस को आंध्र प्रदेश में स्थानांततरित होना पड़ा। यानी कि अब महाराथ से हटते हटंतर यह लोग आंध्र परदेश में आ गए जेगे जिस कारण इनको आंध्र साथ वहन भी कहते हैं क्योंकि यह लोग आंधर प्रदेश में धीरे धीरे पहुच चुके थे साथ वहन की राजधानी महाराष्ट का प्रतिष्ठान थी इसके पहले जो कड़ वन्स था उसकी राजधानी विदिशा थी तेकिन अब राजधानी भी चेंज हो गई जो साथ वहन थे से इनकी रालधानी महाराष्ट का प्रतिष्ठान थी साथ वहन में सबसी योगिसासक हाल था इस वन्स का सबसे प्रतापिर आश्यो नहपार ने आकरमर किया किन तो गउतिमी पुत्र 7 कर दिया देंथे यह सकों से तो इनका वीवात चलता भी रहता था और इसी सिरीज में जानकारी जिसके महाराष्ट के जोगल ठंबी से मिले जिसके एक और गौत्मी पुत्र साथ करनी एवं दूसरी और नहपान बाढ़ना हुआ है यानि कि देखे जो सिक्का मिला हुआ है उसी से इस वात की जानकारी मिलती है यानि कि गौत्मी पुत्र साथ करनी और नहपान के बीद जो यूद हुआ था इसकी जानकारी जोगल मतलब स्ument सीक्ड को से ही मिलती हैुसे कर आगला सासक वसस्टी पुत्र पुल्लुमाभी उन्हेश को ऊठरद्र इसके समय पुनह ऊजेयन के सक आक्रमड किया इस बार सक आक्रमड का नेटर्त रूत रुद्र झामन कर रहा था रूद्रदामन ने वसिस्टी पुत्र-पुल्लु मापी को पराजित कर दिया किन्तु दोनों के बीच वैवाहिक संबन्द इस्थापित हो गया देखिए जो इस बार जो रूद्रदामन थे वो बहुत ही ज्याला योग थी जो सासक रूद्रतामा थे वो बहुत ही योगी थे इसलिए वो जीत गए किन्तु जो साथ वाहन सासक वसिष्टी पुत्र पुल्लमावी थे ये हार गए थे लेकिन दोनों के बीच वैवाहिक संबंद स्थावित हो गया जिसके कारण सारी समस्यां ही खतम हो गए इस वल्स का अंतिम सासक यागिस्री साथ करनी था यानि जो साथ वाहन वंसा इसका अंतिम सासक यागिस्री साथ करनी था ब्रामणों को सबसे पहले भूदान साथ वाहनों ने ही दियना शुरू किया किन्तु सरवाधिक भूदान गुप्त सासकों ने दिया इसको याद रखेगा कि भूदान की विवस्था थी वो सुरूस तो साथ वाहन की समय से हुई और अगर पूचा जाए कि सरवधिक भूदान किस ने दिया तो वो गुप्ट सासकों ने ही दिया वेतन के बदले भूमी देनों को सामंती विवस्था कहते हैं या विवस्था साथ वाहनों ने सुरू किय किन्त सरवाधिक भूदान गुप्ट सासकों ने ही दिया देखे मालीजी आपके यहां कोई काम कर रहा है तो उसको पैसे के बदले आपके पास जो भूमी है उसको थोड़ा थोड़ा आप दे रहे हैं इसी को सामंती व्यवस्था कहते थे यानि जो राजा होता था वह अपने ने दिया तो गुप्ट सासकों ने ही दिया साथ वहां समाज मात्र सत्तात्मक था यहां नाम के पहले माता का नाम लिखा जाता था किन्तु राजा पुरुष ही होता था यानि मात्र सत्तात्मक था इसलिए जो नाम था उसके आगे सबसे पहले माता का नाम लिखा जाता था लेकिन मातर सतात्म का यह आर्थ नहीं है कि वहां का राजा महिला होते थी बलकि राजा पुरुष ही होता था इस समय सीसा का सिक्का प्रयोग में की चलाया गया है यह बहुत ही जरूरी है सीसे का सिक्का क्योंकि कई बार यह एक्जाम से पूझा गया है कि सीसे का सिक्का किसने चलाए तो सीसे के सिक्के साथ वहनों ने ही चलाए साथ वहां समराज की भूमी गोदावरी नदी के घाटी में था जिस काड़िया अत्यधिक उपजाओ थी यानि कि जो साथ वहां समराज की भूमी थी ये गोदावरी नदी घाटी में थी और जहां पर नदिया होती है महां की भूमी बहुत ही उपजाव होती है तो यही सारे कुछ पॉइंट्स थे जो साथ वहानों में इंपॉर्टन्ट है तो आपको यह एक्जाम्स में हिल्प करेगा मिलते हैं निस्ट वीडियो में थाइंक यू